नमस्कार दोस्तों, Agra Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ moti lal mirch ka achaar, तो बहुत ही टेस्टी बनेगा, तो काफ़ी समय तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए 400 ग्राम फ्रेश लाल मिर्च को धो के पोंछ के सुखा लिया है। अब इसके हम डंठल को काट कर अलग हटा देंगे। तो मैंने सारी मिर्ची के डंठल हटा दिए हैं। अब एक बाउल ले लेंगे। बाउल में हम मिर्ची के एक इंच इंच के टुकड़े इस तरह से काट कर बाउल में डालते जाएंगे। इसी तरह से सारी मिर्ची मैंने काट के तैयार कर ली है। अब इन मिर्ची के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो एक कढ़ाई रख ली है गैस पे और उसमें हम छः चम्मच करीब सौंफ डाल देंगे। तो छः चम्मच काफ़ी रहेगी। अब तीन चम्मच डालेंगे साबुत खड़ा धनिया। अब धनिया के बाद डालेंगे एक चम्मच जीरा और तीन चम्मच डालेंगे काली राई। तो राई से टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है अचार का। और दो चम्मच पीली सरसों भी डाल लेंगे। अब सभी मसालों को अच्छे से बराबर चलाते हुए दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। तो इतना भूनना है जिसमें अच्छे से खुशबू आने लगे। तो मसाला हमारा भुन गया है। अब इसे ठंडा कर लेते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। अब बाकी की तैयारी करेंगे। तो बीस पच्चीस कलियां लहसुन की मैंने खल्लड़ में डाल ली हैं। दरदरा सा इसको कूट लेते हैं। इधर हमारा मसाला भी ठंडा हो गया है तो मिक्सी जार में डाल लेते हैं और ढक्कन लगाकर मसाले को दरदरा सा पीस के तैयार कर लिया है। तो इस तरह का होना चाहिए। अब पिसे हुए मसाले को हम मिर्ची के अंदर डाल देते हैं और साथ में एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और दो चम्मच सफ़ेद नमक डालेंगे और एक चम्मच कलौंजी डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे और जो कुटा हुआ लहसुन है पूरे लहसुन को इसमें मिर्ची के अंदर डाल देते हैं। आधा चम्मच काला नमक डालेंगे और चार चम्मच विनेगर डालेंगे। तो विनेगर से हमारा अचार ख़राब नहीं होगा, काफ़ी लंबे समय तक हम इसको स्टोर करके रख सकते हैं। और लास्ट में एक साबुत नींबू का रस डालेंगे, जिस जो हमारा प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। तो पूरा नींबू का रस मैंने इसमें डाल दिया है। और सभी चीज़ें डालने के बाद एक कटोरी मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। और तेल डालकर मसाले के साथ मिर्ची विर्ची को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अचार को। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। तो अब एक कटोरी तेल इसमें और डाल देंगे। तो बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है, ज़रूर ट्राई कीजिए। तो तेल डालकर अच्छे से फिर से मिक्स कर लेते हैं। तो अचार हमारा बनके तैयार है। तो बहुत ही टेस्टी बना है। अब एक मैंने जार ले लिया, उसमें थोड़ा सा तेल डाल लिया था पहले से, और अब अचार को हम चम्मच से इसमें डाल लेते हैं। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। Thank you for watching.